हेलो, जय हिंद। कैसे हैं आप सब लोग? इस सेशन में हम सॉल्व करेंगे मैथ्स का प्रैक्टिस सेट सैंतीस। पहला क्वेश्चन इसका है, बस छूटने का समय 21 बजे है, इसका मतलब क्या है? समय शुरू होता है रात के एक बजे से, सुबह के एक बजे से, ठीक है। और टोटल एक दिन में कितने घंटे होते हैं? एक दिन में टोटल होते हैं चौबीस घंटे। इसमें से अगर हम बारह माइनस कर दें, इक्कीस माइनस बारह, तो हमारे पास बचेगा नौ। तो ये शाम के नौ बजे होंगे, ठीक है, शाम के नौ बजे, इसका मतलब पीएम, नाइन पीएम। तो ऑप्शन नंबर बी इसका मतलब होगा, ठीक है। बस छूटने का समय क्या होगा? शाम के नौ बजे। अगला प्रश्न है, यहाँ पे x की वैल्यू या थीटा की वैल्यू, हमें यहाँ पे थीटा की वैल्यू ज्ञात करनी है। कॉस ज़ीरो का मान क्या होता है? कॉस ज़ीरो का मान होता है एक, अपॉन में आपका है एक, इसको मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, अपॉन में आपका है एक प्लस साइन नाइन्टी का मान होता है एक बराबर एक्स, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई? एक बटे दो। तो एक्स बराबर कितना आ गया? एक्स बराबर आपका आ गया है एक बटे दो, ठीक है। यहाँ पे आपके, आपको दे रखा है साइन थीटा बराबर एक्स, तो साइन थीटा बराबर एक बटे दो, एक्स की वैल्यू कितनी है? एक बटे दो। और साइन थीटा की वैल्यू एक बटे दो कब होती है? जब थीटा की वैल्यू क्या होती है? थीटा की वैल्यू होती है थर्टी, क्या होती है? Option number B thirty. Sine तीस का मान क्या होता है? एक बटे दो। इसका मतलब थीटा की वैल्यू क्या होगी? तीस डिग्री। अगला प्रश्न है, cot theta plus sorry tan theta plus cot theta बराबर दो, तो थीटा का मान क्या होगा? अगर मैं यहाँ पे थीटा की वैल्यू पैंतालीस रखता हूँ, टेन पैंतालीस डिग्री प्लस कॉट पैंतालीस डिग्री, तो यहाँ पे आपकी वैल्यू आएगी टेन पैंतालीस का मान होता है एक, कॉट कॉट पैंतालीस का मान भी क्या होता है एक, बराबर है आपका दो, यहाँ पर भी दो और यहाँ पर भी दो, तो इसका मतलब थीटा की वैल्यू क्या आएगी? पैंतालीस। पैंतालीस रखने पर जो है इसका मान क्या आएगा? दो आएगा। अगला प्रश्न है, ये थीटा की वैल्यू आपको याद करनी पड़ेगी, ठीक है, तभी जाके ट्रिगो के क्वेश्चन सॉल्व हो पाएंगे। पंद्रह बट्टे पच्चीस को क्या लिख सकते हैं? तो इसको हम लिख सकते हैं, थोड़ा सा कलर इसका चेंज करते हैं। पंद्रह को मैं काटता हूँ पाँच से तीन बार, पच्चीस को मैं काटता हूँ पाँच से पाँच बार, इसका मतलब है आपका ऑप्शन नंबर ए, तीन बटे पाँच। अगला प्रश्न है, यदि 18 पुरुष एक काम को 15 दिन में करते हैं तो 60 पुरुष दुगने काम को कितने दिन में पूरा करेंगे? इस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना। यहाँ पे आपको दे रखा है एक काम और यहाँ पे आपको दे रखा है दुगुना काम। तो इसके लिए जो फॉर्मूला होता है वो होता है आपका M one into D one बराबर M two into D two और यहाँ पे आपको होता है M one into D one upon W one बराबर M two into D two upon W two. तो यहाँ पे एम वन कितने हैं, आदमी कितने हैं, अट्ठारह, दिन कितने लगे, पंद्रह दिन, और डी वन कितना है, काम कितना है, एक, बराबर में आपका होगा एम टू कितने हैं, साठ गुणा, क्या पूछा है, दिन पूछे हैं तो डी टू हमें फाइंड करना है, बट्टे में आपका आएगा तो कितना काम किया, दुगना, तो डब्ल्यू टू कितना होगा, वर्क कितना होगा, दो। तो इसको अब हम पक्षांतर करते हैं तो यहाँ तो होगा अट्ठारह गुणा पंद्रह, अट्ठारह गुणा पंद्रह, ये दो यहाँ बट्टे में है, यहाँ जाएगा गुणा में, ये साठ यहाँ गुणा में है तो यहाँ जाएगा बट्टे में, बराबर आपका होगा डी टू, पंद्रह दुना, ये होगा पंद्रह दुना तीस, और तीस से साठ कट गया दो बार, तो ये तो कट गया, तीस दुना साठ, दो से अट्ठारह कटेगा नौ बार, तो डी टू की वैल्यू कितनी आएगी, नौ। तो नौ दिन में ये पूरा करेंगे दुगने काम को। इस क्वेश्चन को आपको ध्यान से पढ़ना है। अगला प्रश्न है 360 डिग्री कोण को क्या कहते हैं? तो इसको कहते हैं संपूर्ण कोण। क्या कहते हैं? संपूर्ण, संपूर्ण कोण या कंप्लीट एंगल, इसको बोलते हैं कंप्लीट एंगल। ठीक है, अगला प्रश्न है त्रिभुज कितने प्रकार के होते हैं? तो त्रिभुज यहाँ पे इसने बताया नहीं है कि किसके आधार पर त्रिभुज कितने प्रकार के होते हैं। तो यहाँ पे पहला है कोणों के आधार पर, कोणों के आधार पर पहला त्रिभुज होता है आपका समकोण त्रिभुज, समकोण त्रिभुज। दूसरा होता है न्यून कोण त्रिभुज, न्यून कोण त्रिभुज, ठीक है, ये त्रिभुज का साइन है। उसके बाद तीसरा आपका होता है अधिक कोण त्रिभुज, अधिक कोण त्रिभुज, अधिक कोण त्रिभुज। उसके बाद ये तो थे आपके कोणों के आधार पर। उसके बाद है भुजाओं के आधार पर, भुजाओं के आधार पर पहला त्रिभुज है समबाहु त्रिभुज, समबाहु त्रिभुज जिसकी तीनों भुजाएं बराबर होती हैं। दूसरा होता है विषमबाहु त्रिभुज, विषमबाहु बाहु त्रिभुज, इसमें जो है तीनों भुजाएं अलग-अलग होती हैं। और तीसरा है आपका समद्विबाहु त्रिभुज। क्या है तीसरा? समद्विबाहु। इसमें दो भुजाएँ क्या होती हैं? बराबर होती हैं। तो कितने प्रकार के होते हैं त्रिभुज? तीन प्रकार के। अगला प्रश्न है, इस इक्वेशन को आपको सॉल्व करना है। यहाँ पे आपको गिवन है छः अपॉन वाई स्क्वायर माइनस दो बराबर ज़ीरो। इस दो को लेके जाएँगे हम उधर, छः बटे वाई स्क्वायर बराबर आपका होगा, यहाँ पे ऋण का था, पक्षांतर करते ही क्या हो जाएगा, प्लस का दो। उसके बाद इस वाई स्क्वायर को भी हम पक्षांतर करते हैं तो छः बराबर होगा दो गुणा वाई स्क्वायर, ठीक है। ये यहाँ भाग में था, यहाँ जाएगा गुणा में। अब यहाँ से इस दो पक्षांतर करते हैं तो छः बटे दो बराबर होगा वाई स्क्वायर, दो से कट गया तीन बार। अगर हम दोनों तरफ इसको अंडर रूट करते हैं तो अंडर रूट तीन बराबर होगा अंडर रूट वाई स्क्वायर, इसका मतलब होगा वाई बराबर अंडर रूट तीन, ठीक है। यहाँ से एक वाई बाहर आ जाएगा, ठीक है। तो वाई की वैल्यू कितनी आएगी, अंडर रूट तीन, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, ये लॉग का क्वेश्चन है, वैसे ये क्वेश्चन इसमें आते नहीं हैं इस पेपर में, और ये क्वेश्चन मेरे को भी नहीं आ रहा है, ठीक है। तो अगर इस इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन आपको मिलता है तो आप मेरे को भी इसको बताना। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर। एक सम अष्टभुज में दो भुजाओं के बीच कितना कोण होता है? तो ये हम कैसे ज्ञात करें? एक सम अष्टभुज कुछ ऐसा होता है, ठीक है, ऐसे ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे, इस पे आठ भुजाएं होती है इसमें, एक दो तीन, इसमें जो है आठ भुजाएं होती है, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात ही हुई, ठीक है, आठ होती है इसमें। दोबारा से इसको हम बनाते हैं, इसमें जो है आठ भुजाएं होती है और ये भुजाएं क्या होती हैं, इक्वल होती हैं। तो इसने पूछा है यहाँ का एंगल पूछा है, ये कितने डिग्री का एंगल होता है। थोड़ा सा हम कलर इसका चेंज करते हैं। ये वाला एंगल, एंगल होता है आंतरिक कोण और ये वाला जो एंगल होता है ये होता है बाह्य कोण या एक्सटर्नल एंगल, इसको बोलते हैं इंटरनल एंगल। तो यहाँ पे जो है मैं आपको एक फॉर्मूला बताता हूँ, बाह्य कोणों का, बाह्य कोण का योग, बाह्य कोण, एक सेकंड यहाँ पे लिखते हैं, बाह्य कोण का योग, बाह्य कोण प्लस बाह्य कोण प्लस अंतः कोण या आंतरिक कोण, इन दोनों का जो योग होता है वो कितना होता है, 180 डिग्री, ठीक है। दूसरा इसमें इसका जो बाह्य कोण होता है सम अष्टभुज का या किसी भी बहुभुज का, किसी भी बहुभुज का बहुभुज का बाह्य कोण बाह्य कोण आपका होता है 360 डिग्री बटे एन। एन का मतलब है बहुभुज की भुजाओं की संख्या। तो यहाँ पर कौन सा बहुभुज है? सम अष्टभुज। इसका मतलब इसकी भुजाएँ कितनी होंगी? आठ। तो यहाँ पे एन की वैल्यू कितनी आएगी? 360 बटे आठ। आठ से कटेगा चार बार, आठ से कटेगा पाँच बार। तो यहाँ पे जो है कोण क्या आ गया? ये जो बाह्य कोण है ये कितना आया? 45 डिग्री। अब यहाँ पे ये बाह्य कोण, ये वाला कोण प्लस ये वाला कोण, इन दोनों का योग कितना होता है? 180। तो इस फॉर्मूले में अब अब मैं वैल्यू रखूँगा। इसका जो बाह्य कोण है वो है आपका 45 डिग्री प्लस इसका अंतः कोण, इसका अंतः कोण हमें पूछा है, अंतः कोण बराबर क्या होगा? अंतः कोण बराबर होगा 180। अब इसको हम पक्षांतर करते हैं तो अंतः कोण बराबर आपका आएगा 180 माइनस पैंतालीस डिग्री। तो 180 में से अगर हम 45 माइनस करेंगे तो ये आएगा आपका 135 डिग्री। इसको निकालने का तरीका ये है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर। इस संख्या का आपको वर्गमूल ज्ञात करना है। तो वर्गमूल निकालने का तरीका मैंने आपको बताया था, तीन छः नौ छः छः चार। राइट साइड से हम जोड़े बनाते हैं दो दो और दो। इसके बाद ऐसी संख्या सोचते हैं जिसका या तो ये छत्तीस स्क्वायर हो या फिर इससे छोटी संख्या उससे आए। तो छः यहाँ पे आएगा, यहाँ पे भी छः, छः छक्का छत्तीस। इस छः को हम यहाँ पर भी ऐड करते हैं और छत्तीस में से छत्तीस गया ज़ीरो, उतर के आएगा नाइन्टी सिक्स, छः और छः बारह, ठीक है। अब यहाँ पे उतारने के बाद हम इसमें फिर से भाग देते हैं, तो इसमें भाग तो जाएगा नहीं। अगर यहाँ पे हम कुछ भी रखते हैं तो यहाँ पे आएगा ज़ीरो, यहाँ पे भी आएगा ज़ीरो और यहाँ पे आएगा ज़ीरो, ठीक है। यहाँ पे हम ज़ीरो ऐड करेंगे तो ये एक सौ बीस ही होगा। उसके बाद 96 में से ज़ीरो माइनस करेंगे तो 96 उतर के आपका आएगा चौंसठ। अब यहाँ पे ऐसी संख्या रखनी है, यहाँ पे मैं रखता हूँ आठ, यहाँ पे भी मैं रखूँगा आठ, तो आठ अट्ठा चौंसठ, आठ अट्ठा चौंसठ, आठ दूना सोलह, आठ एकम आठ और एक नौ, तो इसका जो वर्गमूल आएगा वो आएगा आपका छः सौ आठ, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, इसको जो है निम्नतम पदों में प्रदर्शित करने पर, इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में लिखना है, ठीक है। यहाँ पे हमें सत्रह दिख रहा है तो इसको एक बार सत्रह से डिवाइड करते हैं, ठीक है, नीचे वाले को। तो छः सौ उनतीस को अगर मैं सत्रह से डिवाइड करता हूँ तो सत्रह तिया इक्यावन, यहाँ पे आपका बचेगा एक, यहाँ पे एक, फिर सत्रह सत्ता एक सौ उन्नीस। इसका मतलब क्या है कि ये सैंतीस से ये संख्या सत्रह बार कट रही है, ठीक है, सैंतीस से सत्रह बार कट रही है तो एक सौ चवालीस, सॉरी चार सौ चवालीस बटे छः सौ उनतीस, ये कट कटा है सैंतीस से सत्रह बार। तो ये सैंतीस से अगर हम इसको काटेंगे चार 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 भागा सैंतीस, तो सैंतीस एकम सैंतीस, यहाँ पे बचेगा सात, यहाँ पे चार, सैंतीस दूना चौहत्तर, सैंतीस दूना चौहत्तर। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, एक पिता अपने पुत्र से दोगुना बड़ा है, दोगुना बड़ा है। बीस वर्ष पहले पिता अपने पुत्र की आयु से बारह गुना बड़ा था, पिता की वर्तमान आयु कितनी है? यहाँ पे ले लीजिए फादर की आयु, यहाँ पे ले लीजिए सन की आयु। ये जो है अपने पुत्र से कितना है, दो गुना बड़ा है। अगर उसका बेटा एक्स वर्ष का है तो वो कितने वर्ष का होगा, दो एक्स वर्ष का। अब यहाँ पे क्या होता है, बीस वर्ष पहले अपने पुत्र की आयु से, बीस वर्ष पहले मीन्स दो एक्स माइनस बीस, और यहाँ पे एक्स में से बीस माइनस करेंगे तो एक्स माइनस बीस। बीस वर्ष पहले अपने पुत्र की आयु से बारह गुना था। बीस वर्ष पहले अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन अब हम यहाँ पे करेंगे तो बीस वर्ष पहले क्या था, अपने पुत्र की आयु से बारह गुना था। तो अब ये बराबर हो जाएगी, ठीक है, इनकी आयु क्या कर देंगे हम, बराबर कर देंगे। तो यहाँ पे होगा दो एक्स माइनस बीस बराबर में आपका आएगा बारह, बारह एक्स माइनस बारह दूना चौबीस, दो सौ चालीस। इसके बाद इसको यहाँ लेके जाएंगे, यहाँ पे बारह एक्स है, ठीक है, इस दो एक्स को लेके जाएंगे यहाँ पे और माइनस चालीस को लेके जाएंगे यहाँ, ठीक है। माइनस का चाल दो सौ चालीस यहाँ जाके होगा प्लस का दो सौ चालीस, माइनस यहाँ पे है बीस बराबर बारह एक्स माइनस यहाँ पे आएगा दो एक्स, तो यहाँ पे आपके पास बचेगा दो सौ बीस बराबर बारह में से दो गया दस एक्स, तो एक्स की वैल्यू कितनी आएगी दो सौ बीस बट्टे में आपका आएगा दस, ये दस गुणा में था यहाँ जाएगा बट्टे में, तो एक्स बराबर कितना आ गया बाईस। तो ये किसकी आयु आई है, ये आई है लड़के की आयु। अब इसने पूछा किसका है, पिता की वर्तमान आयु, तो पिता की वर्तमान आयु कितनी है दो एक्स और एक्स की वैल्यू कितनी है बाईस, तो दो गुणा बाईस बराबर कितना होगा चवालीस, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, रेणुका अपने घर से चलना शुरू कर पहले पश्चिम की ओर तीन किलोमीटर जाती है, ठीक है। यहाँ आपका होता है ऊपर, आपका होता है उत्तर, नीचे आपका होता है दक्षिण, यहाँ पे होता है पूरब और यहाँ होता है पश्चिम, ठीक है। तो रेणुका ने क्या किया, वो अपने घर से चलना प्रारंभ करती है और पहले पश्चिम की ओर तीन किलोमीटर चलती है। यहाँ पे उसका कोई घर है, यहाँ से वह पश्चिम की ओर, पश्चिम कहाँ है, इस साइड में, पश्चिम की ओर चली कितना, तीन किलोमीटर। उसके बाद उत्तर की ओर, यहाँ से वो मुड़ गई उत्तर की ओर, ऊपर की ओर मुड़ गई और कितना चली, चार किलोमीटर। तो रेणुका अपने घर से कितनी दूर तथा किस दिशा में है। तो अब ये बन गया आपके पास समकोण, यहाँ पे बन गया आपका समकोण और इसको हम बनाएंगे त्रिभुज। तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी पूछिए, ये वाली दूरी यहाँ से यहाँ तक की। तो इसको हम कैसे निकालते हैं, इसको बोलते हैं कर्ण। तो कर्ण का स्क्वायर पाइथागोरस प्रमेय होता है, कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर, लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर, आधार का स्क्वायर। तो कर्ण का स्क्वायर बराबर क्या होगा, कर्ण का स्क्वायर बराबर आपका होगा लंब कितना है चार, तो चार का स्क्वायर मीन्स सोलह, प्लस आधार कितना है तीन, तो तीन का स्क्वायर मीन्स तीन तीन नौ, बराबर होगा पच्चीस। तो कर्ण का स्क्वायर, कर्ण का स्क्वायर, कर्ण का स्क्वायर बराबर आपका होगा बराबर पच्चीस। अब दोनों तरफ अगर मैं वर्गमूल कर दूं तो यहाँ पे तो होगा आपका कर्ण और यहाँ आपका बचेगा पच्चीस का वर्गमूल क्या होता है, दोनों तरफ वर्गमूल करने पर पच्चीस का वर्गमूल क्या होता है पाँच, तो कर्ण आपका कितना आ जाएगा पाँच। तो यहाँ से कितनी दूरी पर स्थित है वो अपने घर से, इसका घर जो है, इसका घर यहाँ पर है, ठीक है, और यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितनी है पाँच, तो ये पाँच किलोमीटर दूर है, ठीक है। और ये कौन सी दिशा हो गई, आपको मैंने बताया था ये ऐसा है, ठीक है, ऐसा, तो यहाँ पे है, यहाँ से और यहाँ पे है वो अभी, तो ये कौन सी दिशा है, उत्तर और पश्चिम के बीच में, ऑप्शन नंबर डी। तो ये था प्रैक्टिस सेट सैंतीस, उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे से समझ में आया होगा। चलिए साइनिंग आउट।